बच्चों, शब्द समुह को संखिप्त अथवा छोटा करके लिखने की पिधिकों समास कहते हैं, शब्दों की समुह को मिलाकर जो नया शब्द बनता है, उसे समस्त पद कहते हैं, समस्त पद के शब्दों के बीच के संबंध को स्पष्ट करना समास विग्रह कहलाता है, यथ जितना शीग्र हो, बच्चों समास छे प्रकार के होते हैं, एक अव्याई भाव समास, दो तत्पुरुष समास, तीन द्वंदो समास, चार बहुब्रीही समास, पांच द्विगु समास, छे कर्मधारे समास, एक अव्याई भाव समास, बच्चों अव्याई का अर्थ है व्याई न होना, जिस समास का पहला पद अव्याई होता है, और सामासिक पद भी अव्याई होता है, उसे अव्याई भाव समास कहते हैं, आओ, कुछ उदाहरणों के द्वारा अव्याई भाव समास को समझे, शामासिक पद समास्विग्रह प्रति दिन हर दिन आजीवन जीवन भर निर्भय बिना भै के प्रत्येक हर एक प्रतिमाह हर माह आमरर्ण मरने तक प्रतिपल हारपल यथा स्थान जहां जिसका स्थान है भर पेट पेट भरकर आजन्म जन्म भर तत्पुरुष समास बच्चो जिस समास का दूसरा पद प्रधान होता है उसे तत्पुरुष समास कहते हैं इस समास में कारक चिहनों का लोप हो जाता है। आओ, कुछ उदाहरणों के द्वारा तत्पुरुष समास को समझें। सामासिक पद, समास विग्रह, कारक जिसका लोप हुआ। स्वर्ग प्राप्त अर्थात स्वर्ग को प्राप्त कर्म तत्पुरुष रिखांकित अर्थाथ रिखासे अंकित करण तत्पुरुष धर्म शाला अर्थाथ धर्म के लिये शाला संप्रदान तत्पुरुष पद मुक्त अर्थाथ पद से मुक्त अपादान तत्पुरुष पवन पुत्र अर्थाथ पवन का पुत्र संबंध तत्पुरुष आनंद मगन अर्थात आनंद में मगन अधिकरन तत्पुरोश तीन द्वन्दो समास बच्चों जिस समास के दोनों पदों का महत्व समान हो उसे द्वन्दों समास कहते हैं। इसमें समास विग्रह करने पर दोलो पदों के बीच में और अथवा या योजक शब्द लगते हैं। आओ कुछ उदाहणों के द्वारा हम द्वन्दों समास को समझें। सामासिक पद समास विग्रह अपना पराया अपना या पराया पाप पुण्य पाप और पुण्य खरा खोटा यश अपयश सुख दुख उपर नीचे लाभ हाने पाप पुण्य पाप और पुण्य चार बहुब्रीही समास बच्चों जिस समास में दोलों में से कोई भी पद प्रधान नहीं होता बलकि कोई अन्य अर्थात तीसरा पद ही प्रधान होता है उसे बहुब्रीही समास कहते हैं आओ कुछ उदाहरणों के द्वारा बहुब्रीही समास को समझें सामासिक पद समास विग्रह नील कंठ नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव वीणा पाने विल्डा है पाने हाथ में जिसके अर्थात सरस्वती दशानन दस है आनन जिसके अर्थात रावण चतुर भोज चार है भोजाएं जिसकी अर्थात विष्णों पीतांबर पीला है अंबर जिसका अर्थात श्रीक्रिष्ण चक्रधर चक्र को धारण किया जिसने अर्धात विश्णूं पांच द्विकुसमास बच्चों, जिस समास में पहला पद संख्रवाची होता है और विग्रह करने पर समुह या समाहार शब्द का प्रयोग होता है, वह द्विकुसमास कहलाता है आओ अब कुछ उदारण के द्वारा विकुसमास को समझें सामास एक पद समास विग्रह चोराहा चार राहों का समुह शताब दी साथ अब्दू का समुह चतुर भुज चार भुजाओं का समुह त्रिफला तीन भुजाओं का मेल त्रिभुज तीन भुजाओं से बना चे कर्मधारे समास बच्चो कर्मधारे समास के दोनों पदों में उपमेय उपमान या विशेशन विशेश का संबंध होता है जिसका वर्णन किया जाए उसे उपमान कहते है तथा जिससे समानता बताए जाए उसे उपमेय कहते हैं। आओ कोश उदाहणों के द्वारा कर्मधारे समास को समझें। कि समान श्याम उपमान उपमय चंड्रमुक। चंड्र की समान врख उपमान उपम मीय चंड्र की समान उपमान उपमय